Okay so hello everyone, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। सबसे पहले यार सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस करके ऑल पे ज़रूर से सेट कर देना। इस वीडियो में हम बात करने वाले एक Mid Cap Stock के बारे में जो स्लाइटली वैल्यूड है। मतलब यहाँ पे मैं ऐसे नहीं कहूँगा कि ये ओवर वैल्यूड, मतलब अंडर वैल्यूड है या फिर बहुत ही कम वैल्यूएशन पे मौजूद है, ऐसा नहीं है। स्लाइटली ये वैल्यूड है, स्लाइटली इसका वैल्यू थोड़ा बढ़ चुका है अभी और इसमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है। अगर इसमें एड ऑन्स एवरेजिंग हो सकती है तो और भी अच्छी बात है। बाकी फ्रेश बाइंग भी यहाँ पे आप देख सकते हो, वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो। रिकमेंडेशन किसी भी तरह का नहीं होने वाला है। स्टॉक के बारे में बात करते हैं, Kaynes Technology India के बारे में हम बात करने वाले हैं। मार्केट कैप देख सकते हो 13,500 करोड़ का मार्केट कैप है, मतलब एक मिड कैप कंपनी है। मिड कैप कंपनी का मतलब यहाँ पे जो है मॉडरेट रिस्क, लेकिन आपको अच्छे खासे रिटर्न्स मिल सकते हैं। और पी के बारे में अगर बात करें 123 का पी है तो ऑब्वियसली आपको लग रहा होगा यार 123 का पी तो बहुत ज़्यादा होता है। हाँ बिल्कुल 123 का पी ज़्यादा है, इसीलिए मैंने कहा कि यहाँ पे जो है फ्रेश बाइंग के लिए जितनी अपॉर्चुनिटी है उससे कहीं ज़्यादा अपॉर्चुनिटी एवरेजिंग के लिए है। अगर आप एवरेज करना चाहते हो, एवरेज अप करना चाहते हो, ऐड करना चाहते हो एक्स्ट्रा क्वान्टिटी उसके लिए। बाकी यहाँ पे 123 का पी जो है एक तो ज़्यादा है, बट इसका इंडस्ट्री पी जिसमें ये कंपनी काम करती है मेनली आईओटी एनेबल्ड इंटीग्रेटेड, जो आप कह सकते हो इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। मैं आपको आगे बताऊंगा क्या इसका business है क्या नहीं है। तो उसका जो इंडस्ट्री है उसका पी भी कंपेरेटिवली दूसरे इंडस्ट्री से थोड़ा ज़्यादा होता है, 50 के आसपास का इसका इंडस्ट्री पी है। और स्टॉक पी ऑब्वियसली जैसा मैंने कहा थोड़ा सा यहाँ पे आप कह सकते हो कि ओवर वैल्यूड है। बट हाँ, अब आगे अगर बात करें कंपनी के बारे में कि कंपनी कैसी है कैसी नहीं है, तो यहाँ पे कंपनी मेनली काम करती है जैसे मैंने कहा IoT solutions enabled integrated electronics manufacturing company. और यहाँ पे अगर मैं थोड़ा सा इसके वेबसाइट पे लेकर के जाऊँ आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि कंपनी एक्चुअली क्या करती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे 34 इयर्स का ये है और जो भी चीज़ है वो आप यहाँ पे जो है देख सकते हो। आगे यहाँ पे अगर सर्विसेज के बारे में बात करें तो जैसे मैंने कहा था IoT solutions enabled integrated electronics manufacturing with end to end capabilities across spectrum जो भी है। डिज़ाइन में कंपनी किस तरह का क्या डिज़ाइन करती है, मैन्युफैक्चरिंग में क्या करती है, प्रोडक्ट सस्टेनेंस में कंपनी क्या चीज़ें करती है, आप ये सब रीड कर सकते हो। मेनली कंपनी का काम क्या है, product design and engineering, OEM मतलब ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर, ODM मतलब original design manufacturer, IoT solutions मतलब uh, जो आईओटी एनेबल्ड जो सॉल्यूशंस होते हैं, cable harnesses, automated test, third party repairs, ये सब कंपनी मेनली काम करती है। अगर इंडस्ट्रीज़ के बारे में बात करूँ, आपको यहाँ पे सारे इंडस्ट्रीज दिख रहे होंगे, मेनली कंपनी किस किस इंडस्ट्री में अपना सर्विस प्रोवाइड करती है, क्या करती है। बाकी और भी इंफ्रास्ट्रक्चर अवार्ड्स ये सब है, तो ये सब आप जा करके देख सकते हो। ये ओवरऑल एक business का एक ओवरव्यू था। अगर आपको और भी डिटेल में जानना है तो यार यूट्यूब पे आपको कुछ वीडियोस मिल जाएंगे, उन्हें देख सकते हो। इस वीडियो का मेन पर्पस Opportunity discuss करने का है। और चलते हैं प्रॉफिट एंड लॉस में। अगर आप प्रॉफिट एंड लॉस में देखोगे, कंसोलिडेटेड पे मैं ट्रांसफ़र कर लेता हूँ इसको, कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं बात करूँ ग्रोथ के बारे में तो सेल्स ग्रोथ देख सकते हो, तीन साल का पैंतालीस फोर्टी फाइव परसेंट का सेल्स ग्रोथ है और टीटीएम का जो है सिक्सटी परसेंट का यहाँ पे सेल्स ग्रोथ है। तो सेल्स ग्रोथ यहाँ पे काफ़ी अच्छा है। दूसरी बात, अगर आप प्रॉफिट ग्रोथ में आओगे, तीन साल का प्रॉफिट ग्रोथ एक सौ बारह परसेंट है। टीटीएम का अगर आप देखोगे वन ट्वेंटी एट परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ है टीटीएम में। तो सेल्स ग्रोथ बहुत अच्छा है, उसके ऊपर प्रॉफिट ग्रोथ और भी अच्छा है। तो यहाँ पे इन दोनों रीजंस के वजह से इसको और ज़्यादा पीई मिलता है। स्टार्टिंग में जिनको लग रहा होगा यार ये ओवर वैल्यूड है, इसको क्यों डिस्कस किया जा रहा है, ये तो इतना ज़्यादा वैल्यूएशन पे मौजूद है। तो और मैंने कहा भी था कि ये इतना ज़्यादा वैल्यूएशन पे नहीं है। हाँ, आप कह सकते हो ये वैल्यूड इन है, प्राइस्ड इन है, बट यहाँ पे जो है आपको आ, कुछ देखने मिलेगा, कुछ अच्छा देखने मिलेगा, जो मैं इसकी बात कर रहा था बेसिकली कि यहाँ पे जो है एक तो इंडस्ट्री पीई ज़्यादा है, इसके वजह से ओवरऑल जो पीई होता है वो थोड़ा बढ़ जाता है। उसके ऊपर इसमें काफ़ी अच्छा ग्रोथ है, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट ग्रोथ है, सेल्स ग्रोथ है, आप जो कह लो। इसी वजह से इसको थोड़ा और ज़्यादा पीई मार्केट ने दिया हुआ है। आरओई के बारे में अगर बात करें तो सोलह सत्रह परसेंट के आसपास का आरओई है और अच्छा ग्रोथ बहुत अच्छा है। ईपीएस ग्रोथ भी आप देख सकते हो, नौ रुपये का था, फिर यहाँ पे सोलह हुआ, फिर बीस हुआ, और बीच में यहाँ पे अगर आप देखोगे नेट प्रॉफिट तो लगातार नेट प्रॉफिट जो है इंक्रीज़ हो रहा है। कुछ यहाँ पे शेयर्स में स्प्लिट बोनस आया होगा तो इसी वजह से ईपीएस जो है वो घट गया। खैर balance sheet के ऊपर चलते हैं। यहाँ पे balance sheet अगर आप देखोगे रिजर्व्स लगभग लगभग हज़ार करोड़ के रिजर्व से आप कह सकते हो साढ़े नौ सौ करोड़ के रिजर्व्स है। बोरोइंग्स जो है टू सेवेंटी एट करोड़ का बोरोइंग है और 278 करोड़ में 14 करोड़ का लॉन्ग टर्म बोरोइंग है और 245 मतलब 250 करोड़ के आसपास का शॉर्ट टर्म बोरोइंग है। मैं हमेशा कहता हूँ लॉन्ग टर्म बोरोइंग जो है वो कंपेरेटिवली रिस्कियर साइड पे होता है, शॉर्ट टर्म बोरोइंग जो है वो थोड़ा सेफर साइड पे होता है। बाकी हाँ, शॉर्ट टर्म बोरिंग ज़्यादा है, लॉन्ग टर्म बोरिंग कम है, मतलब ठीक है, परफेक्ट है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर सी डब्ल्यू I P के बारे में थोड़ी बातचीत की जाए तो अड़तीस, उनतीस, अड़तीस ऐसे C W I P company थोड़ा बहुत करती है। इन्वेस्टर्स के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पे प्रमोटर्स के पास अराउंड 63.5% के आसपास का प्रमोटर होल्डिंग है। एफ I I's के पास लगभग दस परसेंट है, डी I S के पास लगभग साढ़े पंद्रह परसेंट है और बाकी जो ग्यारह परसेंट बचता है वो है पब्लिक के पास। पब्लिक में यहाँ पे एक एच एन आई है जिनके पास जो है अराउंड टू परसेंट होल्डिंग है। तो अगर आप इस टू परसेंट को माइनस कर दोगे तो अराउंड नाइन परसेंट मैं कह सकता हूँ नाइन परसेंट जो है वो रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है। मैं हमेशा कहता हूँ रिटेल इन्वेस्टर के पास जितना कम होल्डिंग उतनी अच्छी बात, और नाइन परसेंट बहुत ही कम होल्डिंग होता है, तो ये बहुत अच्छी बात है। दूसरी बात अगर आप देखोगे यहाँ पे एक पॉजिटिव चीज़ क्या है कि एफ I I's ने लगातार यहाँ पे जो है आप कह सकते हो बाइंग करी है। यहाँ पे अराउंड एट परसेंट था, जहाँ से इन्होंने टेन परसेंट मतलब दो परसेंट यहाँ पे इन्होंने जो है ऐड करा है।
और अगर डी के बारे में बात करें तो ये तो बहुत पहले से ही ऐड कर रहे हैं। यहाँ पे हुआ साढ़े ग्यारह, फिर तेरह, फिर थोड़ा सा और ऐड हुआ, फिर साढ़े पंद्रह। तो लगातार यहाँ पे अगर आप देखोगे पब्लिक की होल्डिंग घटती जा रही है और प्रमोटर्स की, प्रमोटर्स नहीं कहूँगा, स्ट्रॉन्ग हैंड्स कहूँगा, F I S D I S की होल्डिंग बढ़ती जा रही है, जो एक और पॉजिटिव चीज़ होती है। और आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे टेक्निकल्स पे चलते हैं एंड बात करते हैं कि मेन जो यहाँ पे मैं अपॉर्चुनिटी की बात कर रहा हूँ वो क्या है। तो जैसे मैंने कहा कि स्टॉक ऑब्वियसली भाग चुका है और अच्छा खासा इसने जो है मोमेंटम दिखाया हुआ है और अब ये थोड़ा सा जो है नीचे आना स्टार्ट कर रहा है। तो यहाँ पे सवाल आता है कि आगे क्या अब। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैंने तीन बॉक्सेस बनाए हुए हैं, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और यहाँ पे जो है इसका पैटर्न कैसा है, यहाँ पे जो रेजिस्टेंस होता है वहीं से ये सपोर्ट लेता है, जो रेजिस्टेंस होता है वहीं से ये सपोर्ट लेता है, जो रेजिस्टेंस होता है वहीं से ये सपोर्ट लेता है। आप देख सकते हो अभी भी ये वहीं पे मौजूद है। अब यहाँ पे आगे क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है उसके बारे में थोड़ा बात करते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि देखो दो तरह से बाइंग होती है। एक कि आप फ्रेशली एंटर कर रहे हो, ठीक है, आप फ्रेशली एंटर कर रहे हो, आपके पास आज से पहले ये स्टॉक कभी नहीं था और आप एंटर कर रहे हो, ये हुआ फ्रेश बाइंग। एक होता है एवरेजिंग, जिसमें क्या होता है कि आपके पास ऑलरेडी स्टॉक है, आपके पास अच्छी खासी क्वांटिटी है, आप चाहते हो कि यार थोड़ा सा और क्वांटिटी मैं इसमें ऐड ऑन कर लूँ, तो वो होता है एवरेजिंग। तो मैंने कहा एवरेजिंग के लिए काफ़ी अच्छा है, आप फ्रेश बाइंग भी कर सकते हो। अब यहाँ पे क्यों अच्छा है, अगर आप आज के ही कैंडल को देखते हो तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, पहला तो यहाँ पे जो है आपको लोअर साइड पे विक बहुत अच्छा दिख रहा होगा। इसका मतलब इसमें जो है सेलर्स ने इसको पुश किया था और यहाँ तक सेलर्स इसको लेकर के गए थे। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ तक सेलर्स जो है इसको पुश करके लेकर के गए थे नीचे की तरफ, लेकिन उसके बाद बायर्स ने इसे जो है पुल किया, ऊपर की तरफ खींचा बायर्स ने, एंड बायर्स की वजह से ये वापस से आया एंड ग्रीन में जाके क्लोज हुआ। मतलब सेलर्स मौजूद थे, सेलर्स सेलिंग कर रहे थे और लगातार सेलिंग हो रही है ऊपर से तो, और सेलर सेलिंग करने के बावजूद ये बाइंग में बंद हुआ, मतलब सॉरी बाइंग में नहीं ग्रीन में बंद हुआ, और इसका मतलब बायर्स यहाँ पे जीत गए, बायर्स यहाँ पे बहुत स्ट्रांग थे। अगर आप पीछे जा कर के देखोगे थोड़ा सा, यहाँ पे अगर आप वॉल्यूम देखोगे तो वॉल्यूम भी आप देख सकते हो बहुत अच्छा वॉल्यूम है, जिसका मतलब ये दिखाता है कि ये जोन के आसपास बायर्स बहुत ज़्यादा अवेलेबल है। दूसरी बात, यहाँ पे 50 डेज़ का मूविंग एवरेज भी है जो यहाँ पे इसको सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है। 50 डेज़ के मूविंग, 50 डेज़ के मूविंग एवरेज के आसपास जो है बायर्स मौजूद हैं, इस जोन के आसपास बायर्स मौजूद है। तो इन दोनों केस में जो है बाइंग इसी वजह से आपको दिख रही है। दूसरी बात, अगर आप इससे पहले देखोगे इस वाले सपोर्ट को, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो आ, कि आ, एक अच्छा खासा वॉल्यूम आ गया था जब ये इस जगह पे आया था। उस टाइम पे वॉल्यूम थोड़ा बहुत इंक्रीज़ हो गया था, मैं ऐसा नहीं कहूँगा बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, बट हाँ वॉल्यूम थोड़ा बहुत इंक्रीज़ हो गया था और उसकी वजह से ये थोड़ा सा ऊपर गया। एंड आज फिर से वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम आज, आज के दिन देखने मिला है।
तो ये बताता है कि हाँ यहाँ पे अभी भी बायर्स मौजूद है कुछ हद तक और यहाँ पे जो है ये एक अच्छा लेवल है। अब सवाल ये आता है कि आ, क्या ये ब्रेक हो सकता है या फिर यहाँ से आगे क्या होगा। अब देखो मैं अगर सही बताऊँ, ठीक है, कोई एक्सपेक्ट आपका एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा करने वाली बात नहीं है। जो मुझे लगता है मैं वो बताऊंगा। अगेन पहले बता दूं यार, किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन कॉल टिप मत समझ लेना, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का वीडियो है। अब यहाँ पे मुझे नहीं लगता, मुझे मैं अपनी बात बता रहा हूँ, मुझे नहीं लगता कि यहाँ से बहुत ज़्यादा ग्रोथ आएगा एकदम, मतलब आप कह सकते हो इस तरह इस तरह जाते आते पैसा पाँच गुना दस गुना हो जाएगा, ऐसा बहुत अच्छा ग्रोथ नहीं आने वाला है फिलहाल के लिए, जो मुझे लगता है करंट सिनेरियो को देखते हुए, क्योंकि पी जो है थोड़ा स्लाइटर स्लाइटली हायर साइड पे है। तो यहाँ पे आपको एक डिसेंट अच्छा ग्रोथ देखने मिल जाता है, क्योंकि देखो पी ज़्यादा है, मैं मानता हूँ थोड़ा सा ज़्यादा है, बट जहाँ पे ग्रोथ होता है, जहाँ पे यहाँ पे ईपीएस ग्रोथ है, सेल्स ग्रोथ है जहाँ पे, और प्रॉफिट ग्रोथ है, तो इन सब केसेस में मार्केट जो है पी को थोड़ा इग्नोर करता है, नहीं देखता है पी को। हाँ, जब यहाँ पे ग्रोथ में प्रॉब्लम आएगी, जब यहाँ पे ग्रोथ नहीं होगा कंपनी के पास, कोई कंपनी है मान के चलो for example X Y Z कोई कंपनी है जिस पे ग्रोथ नहीं है, जिस पे कम ग्रोथ है, कम ईपीएस बढ़ता है, सेल्स ग्रोथ बढ़ता नहीं है, उसमें जो है प्रॉब्लम होने वाली है। उसमें जो है फिर पी लोग देखेंगे, देख के बोलेंगे यार इतना पी है, जस्टिफाई नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। लेकिन जहाँ पे फिफ्टी परसेंट के आसपास का सेल्स ग्रोथ है, हंड्रेड परसेंट से ऊपर का प्रॉफिट ग्रोथ है, तो इतना ज़्यादा ग्रोथ में यार पी जो है वो अगर थोड़ा हायर साइड पे भी होता है तो भी मार्केट उसको किसी ना किसी तरह से जस्टिफाई कर लेती है, बोल देती है चलो सब सही है, आगे बढ़ो, इसको स्टॉक को ऊपर लेके जाओ क्योंकि इसमें ग्रोथ है। तो यही चीज़ है एंड इसी वजह से मैंने इसको discuss किया। तो यहाँ पे हो सकता है थोड़ा बहुत टाइम स्पेंड करे और उसके बाद यहाँ से जो एक अच्छा मोमेंटम फिर से हमें देखने को मिले। अगर <clears throat> sorry अगर आपको ये लग रहा है कि यहाँ पे एक ब्रेकडाउन आएगा क्या, आ सकता है क्या, तो देखो आ सकता है। और अगर आता है, अब देखो चांसेस कम है आने के, क्योंकि मैंने आपको बताया कि बायर्स मौजूद है जो कि साफ तौर पे दिख रहा है, बट अगर आता है, मैं मान लेता हूँ इन सम सिनेरियोज की किसी तरह से आ गया, तो इसके बाद जो नेक्स्ट जोन है मैंने बनाया हुआ है, यही जो है नेक्स्ट इसका सपोर्ट होने वाला है। लेकिन आप एक काम कर सकते हो, सब्सक्राइब भी कर सकते हो, सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर सकते हो। जैसे ही ब्रेकडाउन होगा, ब्रेकडाउन होने के बाद क्या करना है क्या नहीं करना है, क्या होने वाला है, और सब कुछ मैं जो है आपको अपडेट दे दूंगा, तो उससे भी आपको जो है पता चल जाएगा। और मैं बता भी दूंगा आपको आगे किस तरह से क्या प्लान कर रहा हूँ मैं। बाकी रिकमेंड तो मैं आपको कर नहीं सकता हूँ किसी कोई भी चीज़। अगेन मैं कर रहा हूँ, एंड एंड करते हैं वीडियो को। एंड अगेन लास्ट थिंग कि यहाँ पे जो है मैं किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, प्योरली एजुकेशनल पर्पज़ का वीडियो है। uh, तो ठीक है यार, मिलते हैं किसी और वीडियो में। और आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो, देख सकते हो, एनालाइज कर सकते हो, उसके बाद ही जो करना है करना। Bye bye, like share subscribe कर देना एंड thanks for watching.